नरायनगड के गाउं पुले वाला में वन विभाग की बड़ी लापरवही का मामला सामने आया है। जानकारी अंबाला के उपायुक्त को मिली तो उन्होंने तुरांत एश्डियम की अधिक्ष्टा में कमेटी गठित की और पेड़ों की निलामी करवाई। जिसमें ये पेड़ एक करोड ग्यारा लाख रुपे में बेचे गए। जिससे ये सपष्ट होता है कि उपायुक्त क कि सतरकता के चलते सरकार को लगभग एक करोड रुपे की चपत लगने से बच गई। जानकारी देते हुआ उपायुक्त ने बताया कि इस मामले के बाद उन्होंने ये आदेश जारी कर दिये हैं कि जिले में अगर कहीं भी पेड़ों की निलामी होगी तो वो सीनियर अधि अधिक्स्ता में कमेटी बना करके और उसके उक्सन कराई तो एक करोड गरा लाक रुपे में उन्होंने लामी हुई है तो इसमें हमने डी फो को लिखा है कि कहीं कोई अंडर असेस्मेंट होई थी या ठीक असेस्मेंट होई थी ऐसा चेक करेंगे और घोटाला टाइप की असेस्मेंट के बाद रिपलाई करेंगे कि असेस्मेंट पेड़ों की ठीक हुई थी क्या और इसमें हमने ये एपिसोड होने के बाद हमें एक नियमी बना दिय एक कि जहाँबी वी ओक्सन होगी उस इन्यर अधिकारी की और द्यक्स्ता में ही औक्सन होगी ताकि Amalin confirmati में जिसका नाम हरियाना Forest Development Corporation है और जिस rate से corporation paid खरीदता है उन्ही rate पर assessment की जाती है वहीं उन्होंने यह भी बताया कि paid का rate मार्केट में कम ज़ादा होने की वज़े से भी इसमें फर्खा जाता है जायत लेंड वेगरा को असेस करते हैं, असेस करने के बाद वो एक विजर प्राइस है, उससे निचे आप नहीं सेल कर सकते हैं, उससे उपर तो कहीं भी आप सेल कर सकते हैं, इसमें क्या होता प्राइस का, जैसे इसमें मैंने देखा, ज्यादा तर स्पेदे के बड़े पेड होता है उसकी वेलू एकदम से जो प्राइवेट वाले हैं वो ले ले लेते हैं उसको इसमें यही रहा है बाकी एज पर रूल ठीक है यह हाँ उसमें यह है कि रूल है जैसे पंचार्थ डिपार्डमेंट में होती है तो हमारा एक कंशन अधिकारी भाजा के मतलब उसमें प्र काई जास कुछ थार्डमेंट भूल